दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि हम solar power जो हमारे घर में लगाते हैं वो हम कितने का लगाएंगे। इसके अलावा दोस्तों इसी वीडियो के अंदर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपके जो solar panel लगाते हैं उसका आखिर खर्च कितना आता है। सेकंड चीज़ दोस्तों, हमारी जो गवर्नमेंट हमको सब्सिडी देती है वो सब्सिडी हमको कितनी मिलती है वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर ही क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों solar panel कितने का लगेगा उसके लिए हमको सबसे पहले हमारा एक दिन के अंदर, हमारा एक पूरे दिन के अंदर हमारे घर में कितना लोड, कितना लोड चल रहा है, यानी हमारा लोड कितना है हमारे घर का, वो हमको पता होना चाहिए। तो दोस्तों एक दिन के घर का लोड निकालना बहुत ही सिंपल है। तो दोस्तों जैसे मैं मानता हूँ कि मेरे घर के अंदर दो पंखे लग रहे हैं, ठीक है, सबके घरों में एक नॉर्मल चीज़ है। अगर आपके अलग है तो आप इसमें यहाँ पे कैलकुलेट कर लीजिए ताकि जो आपका जो घर का लोड आएगा वो लोड बिल्कुल सही आएगा। तो दोस्तों मैं एक एग्जांपल लेके चल रहा हूँ जिसके अंदर दो घर के अंदर पंखे लग रहे हैं, एक टीवी मान के चलता हूँ, तीन एलईडी लग रही है, ठीक है, तीन एलईडी बल्ब लग रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं एक प्रेस मान के चल रहा हूँ, बस मेरे घर में यही लोड मान के चलता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों मेरे को ये पता है कि हमारे जो घर के जो पंखे होते हैं उस पंखे का जो वाट होता है वो साठ वाट के होते हैं। तो आप भी अगर आपके पास दो है तो दो, दो इंटू साठ कर लीजिएगा, अगर तीन पंखे हैं घर में तो तीन इंटू साठ कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों जो टीवी होती है वो टीवी पचास वाट की होती है। इसके अलावा जो एलईडी बल्ब है, एलईडी बल्ब मैं मान के चलता हूँ जो एक बल्ब है वो औसतन सात वाट या फिर नौ वाट के होते हैं, तो मैं यहाँ पर नौ वाट का मान के चलता हूँ, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जो प्रेस है, प्रेस में एक ही प्रेस है जो एक हज़ार वाट की है। प्रेस जो होता है, प्रेस क्या ज़्यादा लोड लेता है घर का, तो प्रेस का जो लोड है वो एक हज़ार वाट है। अगर दोस्तों आपके घर की में प्रेस नहीं लग रही तो आपका लोड काफ़ी कम आएगा, जिससे आपको जो solar panel की रिक्वायर्ड होगी वो भी कम की होगी। तो दोस्तों ये मल्टीप्लाई करने के बाद में आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपके जो घर में जो पंखे लग रहे हैं, टीवी लग रही है, आखिर कितने कितने घंटे चलते हैं। तो दोस्तों मेरे घर का जो पंखा है, मैं मानता हूँ कि मेरे घर के पंखे हमारे पंद्रह घंटे चलते हैं रोज़, यानी रोज़ का पंद्रह घंटे चल रहा है। इसके अलावा दोस्तों जो टीवी है, टीवी मेरी मानता हूँ मैं पाँच घंटे रोज़ चलती है। इसके अलावा जो एलईडी बल्ब है, वो एलईडी बल्ब मैं मानता हूँ कि मेरे घर में रोज़ के आठ घंटे चलते हैं, ठीक है, आठ घंटे। और हमारी जो प्रेस है वो प्रेस रोज़ एक घंटे चलती है। तो अब दोस्तों मैं इन सबको मल्टीप्लाई कर लूँगा। तो दोस्तों मैंने इनको पहले ही मल्टीप्लाई कर रखा है, आप भी इसको मल्टीप्लाई कर लीजिएगा और आपका क्या आंसर आता है वो यहाँ लिख दीजिएगा। तो दोस्तों जैसे मैं मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पे आता है, ये हो जाएगा दोस्तों मेरा अठारह सौ डब्ल्यू एच। इसके बाद में दोस्तों एक टीवी है, ये टीवी पूरे दिन जब चलेगी, यानी पूरे दिन में पाँच घंटे जब चलेगी, तो ये जो लोड कंजप्शन करेगी वो करेगी दोस्तों ढाई सौ W H. W H, W H कहाँ से आया दोस्तों? तो ये जो था हमारा वाट था, यानी जो पचास वाट हो, साठ वाट का पंखा हो गया, नौ वाट का बल्ब हो गया, तो ये वाट था और साथ में मैंने घंटे मल्टीप्लाई करा तो ये हो गया हमारा डब्ल्यू एच। इसके अलावा दोस्तों जो हमारे एलईडी को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो एलईडी हमारे पूरे दिन में जो कंजप्शन करेगी वो करेगी दोस्तों दो सौ बीस डब्ल्यू एच, और हमारे जो प्रेस है वो प्रेस एक हज़ार वाट पूरे के पूरे आ जाएंगे, तो एक हज़ार डब्ल्यू एच। तो दोस्तों अब मैं इन सबको प्लस कर लेता हूँ। तो मैंने इन सबको पहले प्लस कर रखा है, तो इनको प्लस करने के बाद जो आंसर आएगा वो मेरा आएगा दोस्तों तीन हज़ार दो सौ सत्तर डब्ल्यू एच। तो दोस्तों इससे मेरे को पता चल गया कि मेरे जो एक दिन एक दिन का जो घर का जो लोड है तीन हज़ार दो सौ सत्तर डब्ल्यू एच। तो दोस्तों अब मेरे को जो हमारा सोलर पैनल लाना पड़ेगा वो इसके हिसाब से लाना पड़ेगा। पर दोस्तों हमारा जो सोलर पैनल होता है वो सोलर पैनल होता है हमारा किलोवाट में, ठीक है, किलोवाट में होता है। तो इसको हमको सबसे पहले किलोवाट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो किलोवाट में कन्वर्ट करने के लिए दोस्तों हम इसमें एक हज़ार से भाग लगा देते हैं। तो तीन हज़ार दो सौ सत्तर भाजक एक हज़ार, तो एक जीरो से एक जीरो कट गया और बचे दो जीरो, तो दो के आगे पॉइंट लग जाएगा और ये हो जाएगा three point two seven K W H. तो दोस्तों हमारे जो एक दिन में जो टोटल यूनिट खर्च हो रही है three point two seven K W H. तो दोस्तों इसके अलावा अगर कुछ भी लोड अगर हमारा कुछ ज़्यादा चलता है या फिर इसके अलावा कोई नया लोड अगर हमारे घर में लगाते हैं तो टोटल हमारे घर के अंदर जो कंजप्शन है मैक्सिमम चार के डब्ल्यू एच आ रही है, ठीक है। तो दोस्तों अब हमको कितना किलोवाट का सोलर पैनल लगाना पड़ेगा वो हमको जानना चाहिए। तो दोस्तों सोलर पैनल जो होता है हमारे घर के लिए एक किलोवाट का सोलर पैनल ही कंजप्शन काफ़ी होगा। क्यों होगा दोस्तों? क्योंकि जो एक किलोवाट का सोलर पैनल है, ये एक किलोवाट का सोलर पैनल दोस्तों अगर इसमें पूरी बराबर तरीके से इसमें सूरज की रोशनी या इसमें एनर्जी मिल रही है ना इसको बराबर, तो क्या करेगा ये एक घंटे के अंदर एक के डब्ल्यू, एक के डब्ल्यू यानी हमको पावर दे देता है। एक किलोवाट का जो सोलर पैनल होता है वो एक के डब्ल्यू पावर हमको एक घंटे के अंदर दे देता है। तो दोस्तों अगर ये पूरे पाँच घंटे, अगर हम इसमें मानते हैं चार से पाँच घंटे अगर इसको बराबर एनर्जी मिलती है तो हमको तो ओनली फॉर लोड जितना चाहिए, हमारा तो लोड सिर्फ ओनली फॉर चार के डब्ल्यू एच का ही है, तो हमको ये आराम से एक किलोवाट का जो सोलर पैनल होता है वो चार से पाँच के डब्ल्यू एच दिन की हमको पावर दे देता है। तो दोस्तों हमारे लिए जो सफिशिएंट रहेगा वो एक किलोवाट का सोलर पैनल रहेगा। अगर दोस्तों आपकी यहाँ पे अगर यूनिट, अगर यूनिट आपके यहाँ पे पाँच के डब्ल्यू एच या फिर छः के डब्ल्यू एच आ रही है तो यहाँ पे आप डेढ़ के डब्ल्यू का सोलर पैनल लगाएंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आखिर इसमें जो solar जो हम लगाएंगे इसमें खर्च कितना आएगा। खर्च की बात करें तो दोस्तों हमारी जो गवर्नमेंट की एक वेबसाइट है W W W dot M N R E dot com. तो दोस्तों ये जो हमारी साइट है, इस साइट में जो हमारी गवर्नमेंट होती है वो गवर्नमेंट के थ्रू हमारे सोलर पैनल लगाए जाते हैं। तो दोस्तों जो गवर्नमेंट हमसे चार्ज लेती है वो एक किलोवाट के हमसे लेती है समथिंग साठ हज़ार रुपये। अगर दोस्तों अगर दो किलोवाट का सोलर पैनल होगा तो वो हमसे चार्ज करेगी एक लाख बीस हज़ार रुपये। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार का वो चार्जेस लेती है, पर किलोवाट पे वो साठ हज़ार रुपये का चार्ज ले रही है। और दोस्तों दूसरी चीज़ अगर सब्सिडी की बात करें तो सब्सिडी हमको कितनी मिलती है, तो दोस्तों गवर्नमेंट ने जो हमको जो सब्सिडी देती है वो सब्सिडी भी आपको इसी साइट पे ही देखने को मिलेगी M N R E dot com पे। तो दोस्तों गवर्नमेंट ने हमारे सोलर पैनल पे स्थायी सब्सिडी कर रखी है जो कि 2019 से 2022 के बीच में अभी नई स्कीम चला रखी है, जिसके अंदर दोस्तों हमारे जो सोलर पैनल है एक किलोवाट से तीन किलोवाट का, एक किलोवाट से तीन किलोवाट का जो सोलर पैनल है उसके अंदर दोस्तों हमको फोर्टी परसेंट वापस सब्सिडी मिल जाती है। दूसरी चीज़ दोस्तों, जो हमारे तीन किलोवाट के ऊपर मतलब चार किलोवाट से दस किलोवाट तक के जो सोलर पैनल है उसके अंदर दोस्तों हमको बीस परसेंट तक सब्सिडी मिल जाती है। पर दोस्तों दस किलोवाट के जो ऊपर के सोलर पैनल है उसके अंदर कोई भी सब्सिडी नहीं मिलती है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपका कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल की वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं, आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।